कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं होता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। दोस्तों आप प्रयास करते रहिए, सफल आप अवश्य होंगे। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mudita और आप सबका स्वागत है आपके चैनल MuDita IAS WaRriors में। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था कि 1857 के विद्रोह के क्या कारण थे, उसकी प्रकृति क्या थी और किस तरीके से विद्रोह प्रारंभ हुआ। आज की क्लास में हम ये देखेंगे कि 1857 का महान विद्रोह असफल क्यों रहा, उसका विस्तार किस प्रकार हुआ और विद्रोह के क्या परिणाम निकले। तो बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं आज की क्लास। 1857 का विद्रोह, इसको मैंने पांच पार्ट्स में बांटा था: प्रकृति, कारण, प्रारंभ एवं विस्तार, विद्रोह असफल क्यों रहा और परिणाम। लास्ट क्लास में हम देख चुके हैं क्या थी प्रकृति, क्या थे कारण और प्रारंभ। आज हम पढ़ने वाले हैं कि विस्तार कैसे हुआ, विद्रोह असफल क्यों रहा और परिणाम क्या हुए। तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि विद्रोह के केंद्र एवं नेता। अगर आप देखेंगे तो विद्रोह स्टार्ट हमारा कहाँ से हुआ था? मेरठ में बेरकपुर। बेरकपुर में Mangal Pandey ने जिसको स्टार्ट किया था, शुरू किया था जिस विद्रोह को, वही विद्रोह धीरे धीरे चल के पूरे देश में फैलता है और अलग अलग जगह पे अलग अलग नेता उसका मोर्चा संभालते हैं और उनका मुकाबला करते हैं ब्रिटिशर्स का। तो वही हम इसको एक टेबल के माध्यम से देखने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले मैंने इसको टेबल में अरेंज किया है, तो ये वो केंद्र है पहले कॉलम में जहाँ जहाँ पर विद्रोह का केंद्र था। और अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप पहले उसको देख लें, उसमें मैंने मैप में भी लोकेशन अच्छे से समझाई हुई है। उसके बाद भारतीय नेता जिसने नेतृत्व किया इस विद्रोह का। उसके बाद यहाँ पे अंग्रेजी जनरल हैं या गवर्नर हैं जिन्होंने विद्रोह को दबाने का या दमन करने का काम किया, रोकने का काम किया अंग्रेजी सेना की तरफ से। और ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अलग अलग एग्जाम में पूछा जाता है कि दिल्ली में किसने नेतृत्व किया, कानपुर में किसने किया, कौन से गवर्नर जनरल थे जिन्होंने इस चीज़ को दबाया। तो इस टेबल से बहुत भरपूर क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आपको इस टेबल की फॉर्म में याद भी होगा, समझ में भी आएगा। तो सबसे पहले अगर आप देखें दिल्ली में जो शुरू हुआ था विद्रोह, वो बेरकपुर मेरठ से शुरू होकर पहुंचता है दिल्ली। विद्रोही खुश हो जाते हैं क्योंकि वो मेरठ में हासिल करते हैं जीत, आते हैं दिल्ली और दिल्ली में आकर दिल्ली में आकर वो बहादुर शाह जफर बहादुर शाह जफर द्वितीय जो मुगल सम्राट थे, वो उनको बना देते हैं, अपना सम्राट घोषित कर देते हैं और फिर यहाँ पे भी विद्रोह करना प्रारंभ कर देते हैं। लेकिन जो मुगल शाह जफर थे वो वृद्ध थे, ऐसा व्यक्तित्व नहीं था उनका कि जो विद्रोह कर से अंग्रेजों से लड़ने में वो इतने सक्षम नहीं थे। तो वो बस नाम मात्र के लिए मतलब कुर्सी पे बिठा दिए जाते हैं कि सम्राट हैं, लेकिन जो पूरा मोर्चा संभालते हैं वो बख्त खां संभालते हैं। तो दिल्ली में बहादुर शाह जफर के नाम पर पूरी लड़ाई और विद्रोह किया जाता है, लेकिन मोर्चा संभाला किसने होता है? बख्त खां ने संभाला होता है। और ये जनरल बख्त खां थे कौन? ये बरेली के सैन्य विद्रोह में अगुवा करने वाले थे, यानी बरेली में जो सैन्य विद्रोह हुआ था उसका पूरा मोर्चा संभालने वाले यही थे जनरल बख्त खां। दिल्ली में भी यही पूरा मोर्चा संभालते हैं, बस नाम किसका लिया जाता है? बहादुर शाह जफर का, क्योंकि उन्हें कुर्सी पर बिठाया गया था। यहाँ पे जो अंग्रेजी जनरल थे जो दबाने का प्रयास करते हैं वो कौन थे? निकोलसन और हडसन। निकोलसन और हडसन आते हैं और दिल्ली में उसको दबाने का, और कुछ समय बाद वो दिल्ली को पूरा अपने कैप्चर कर लेते हैं, वापस अपने कब्जे में ले लेते हैं। इसके बाद कानपुर से कौन थे? तो कानपुर से थे नाना साहब। और नाना साहब कौन थे? तो जो नाना साहब थे ये पेशवा के थे, यानी पेशवा जो बाजीराव पेशवा द्वितीय थे उनके दत्तक पुत्र थे। क्योंकि दत्तक पुत्र उसे कहते हैं गोद लिया हुआ। अंग्रेजों ने एक सिद्धांत निकाला था, अगर आपने पढ़ा होगा तो व्यपगत का सिद्धांत। व्यपगत के सिद्धांत में क्या करते थे कि अगर किसी राजा, रजवाड़े या नवाब का पुत्र नहीं है तो उसको उसका जो साम्राज्य था उसे अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लेते थे और उसको निकाल देते थे उसके राज्य से और पेंशन के अधीन कर देते थे। तो ये सिद्धांत के तहत बहुत सारे भारत के राज्य को ब्रिटिश में मिलाया गया था। तो नाना साहब भी जो थे वो बाजीराव के सौतेले नहीं, मतलब गोद लिए हुए पुत्र थे। तो अंग्रेज इनको इनका वारिस मानने से मना कर देते हैं, पूना से निकाल देते हैं, इनको कानपुर में जाके शरण लेनी पड़ती है। कानपुर में रहते हैं, इनको महल और इनका पेशवा, ये पेशवा होते हैं तो इनको पेशवा की पदवी से भी हटा देते हैं। तो इसको बदला लेने का समय आ गया था नाना साहब का। तो नाना साहब कानपुर में अगुवाई करते हैं, विद्रोह का बढ़ चढ़कर सामना करते हैं, इनका साथ देते हैं तात्या टोपे जो इनके सहायक होते हैं। साथ में ही यहाँ पे कानपुर में कौन दबाता है इस विद्रोह को? कॉलिन कॉम्पवेल। कॉलिन कॉम्पवेल जो होते हैं इस विद्रोह को दबाते हैं और एक समय के बाद वो यहाँ पे इसका दमन करने में सफल होते हैं। लखनऊ में, तो लखनऊ में बेगम हजरत महल, वहाँ पे नवाब खानदान की थी बेगम हजरत महल। तो वो क्या करती हैं, विद्रोह का पूरा एकजुट संभालती हैं, मोर्चा संभालती हैं। और इनके पुत्र होते हैं, इनके पुत्र होते हैं बिर-, बिरजिस कादिर। बिरजिस, बिरजिस कादिर को ये नवाब घोषित कर देती हैं, ये बोल और समानांतर सरकार बनाती हैं, मतलब ब्रिटिश की सरकार के समानांतर ही ये बोलती हैं कि लखनऊ में नवाब की सरकार बन गई और हम सफल हुए। यहाँ पे इसको रोकने के लिए पहले आते हैं हेनरी लॉरेंस। हेनरी लॉरेंस को मार दिया जाता है। इसके बाद फिर जेम्स आउटम और, और भी कुछ अंग्रेजी अधिकारी आते हैं जिनको हरा दिया जाता है। बाद में कॉलिन कैंपबेल को भेजा जाता है और वो जाके लखनऊ का दमन करने में सफल होते हैं। इसके बाद बात करें हम झांसी की, तो झांसी सबको अच्छे से याद है और झांसी के बारे में हर किसी ने पढ़ा होगा कि झांसी क्या था। वहाँ पे पूरा जो मोर्चा संभालती हैं वो रानी लक्ष्मीबाई संभालती हैं। रानी लक्ष्मीबाई कौन थी? तो राजा गंगाधर। राजा गंगाधर वहाँ के राजा थे, उनकी मृत्यु हो जाती है, उनकी बेवा होती हैं रानी लक्ष्मीबाई। इनकी भी कोई संतान नहीं होती है, तो रानी लक्ष्मीबाई ने भी अपना पुत्र लिया था गोद, तो वो पुत्र ही इनका वारिस होता है। लेकिन वही व्यपगत सिद्धांत के हिसाब से डलहौजी इनके राज्य को भी बोलता है कि हम अंग्रेजी ब्रिटिश शासन में मिला लेंगे।
रानी लक्ष्मीबाई एक नारा निकालती हैं कि मैं अपनी झांसी नहीं दूंगी, और उसी के तहत ये तात्या टोपे के साथ मिलकर, जो कानपुर में नाना साहब के सहायक थे, उनके साथ मिलकर ये विद्रोह का मोर्चा संभालती हैं, खुद युद्ध में सामने आती हैं और यहाँ पे जो ह्यूग रोज है वो आके विद्रोह का दमन करता है और बाद में वो शहीद होती हैं रानी लक्ष्मीबाई। इसके बाद अगर आप बरेली में देखेंगे तो बरेली में थे खान बहादुर। ये भी अगर आप देखेंगे तो ये रोहिलखंड के रोहिला खंड के पहले के शासक थे, तो ये भी इसीलिए खान बहादुर जो थे ये बरेली में मोर्चा संभालते हैं। बिहार, बिहार में कुंवर सिंह, कुंवर सिंह एक जमींदार थे, बड़े जमींदार थे। यहाँ पे बिहार में ये बढ़ चढ़कर विद्रोहियों की साथ देते हैं, उनकी भूमिका निभाते हैं अच्छी। यहाँ पे विलियम टेलर और आयर, आयर जो होता है और विलियम टेलर ये दबाने का प्रयास करते हैं। अगर आप देखेंगे इलाहाबाद, तो इलाहाबाद में मौलवी लियाकत अली, मौलवी लियाकत अली जो था उसने साथ दिया था विद्रोहियों का। इसके अलावा अगर आप फैज़ाबाद और अलग-अलग इलाके में देखें तो अलग-अलग वहाँ पे उस वक्त जो राजा रजवाड़े थे जिनको उनके क्षेत्र से निकाल दिया गया था, या फिर ऐसे नवाब थे या जो थे, सबने सारे जो लीडर्स थे वो सामने आए और उनने विद्रोहियों का साथ दिया और अपने क्षेत्र में भी जैसे जैसे जहाँ जहाँ खबर गई वहाँ वहाँ सबने स्वतंत्रता की घोषणा करनी स्टार्ट कर दी कि हम स्वतंत्र हो गए और हम फिर से भारत स्वतंत्र हो गया और अपनी अपनी समानांतर सरकार बनाना शुरू कर दिया। यहाँ पे जनरल नील आया था और जिसने विद्रोह का दमन किया। इसके बाद अगर आप ग्वालियर को देखेंगे तो ग्वालियर में तात्या टोपे ने संभाला था और ये तात्या टोपे वही है जो नाना साहब के सहायक होते हैं, झांसी में झांसी की रानी का सहयोग करते हैं और ग्वालियर में ये स्वयं लड़ते हैं और ग्वालियर में भी ये विद्रोह करके एक समय के लिए ग्वालियर में हासिल कर लेते हैं, जीत हासिल कर लेते हैं और अपने अधीन कर लेते हैं। बाद में यहाँ ह्यूंग रोज आता है और इसको हराता है और ह्यूंग रोज क्या करता है, वापस अब ब्रिटिश की सत्ता को स्थापित करता है। विद्रोह असफल क्यों हुआ, तो एक एक करके देखेंगे कि वो क्या कारण थे जिनके कारण से विद्रोह जो था वो असफल हुआ। विद्रोह में सभी वर्गों का शामिल ना होना। भारत में बहुत सारा जो पढ़ा लिखा वर्ग था वो विद्रोह में शामिल ही नहीं हुआ, क्योंकि उन्हें ये लग रहा था कि इसमें शामिल होकर हम पीछे की ओर जाएंगे, हम पीछे की ओर, हम आधुनिक आगे बढ़ने की बदले हम पीछे की ओर जाएंगे, क्योंकि वो पश्चिमी सभ्यता की ओर आकर्षित हो रहे थे और उन्हें लग रहा था कि अंग्रेज जो हैं हमें नए आधुनिक आधुनिकता की ओर ले जा रहे हैं और हम भारत में रहकर पीछे रहेंगे, इसलिए वो इस विद्रोह में शामिल ही नहीं होते। इसके अलावा बहुत सारे जो जमींदार थे, राजे रजवाड़े थे, उन्होंने इसमें भाग नहीं लिया क्योंकि वो अंग्रेजों का बल्कि सहयोग किया, भारत के ही विपरीत अंग्रेजों का उन्होंने सहयोग किया। जब अपने ही देश के लोगों ने साथ नहीं दिया तो कोई भी विद्रोह या लड़ाई सफल कैसे हो सकती है। दूसरा कारण था कि एक संगठित और एकबद्ध विचारधारा का अभाव, मतलब संगठित यानी यूनिटी नहीं थी, हर कोई अपने लिए काम कर रहा था कि कोई दिल्ली का सम्राट, कोई लखनऊ का नवाब, कोई एक भारत यानी श्रेष्ठ भारत के बारे में नहीं सोच रहा था, बल्कि हर कोई अपने फ़ायदे के बारे में सोच रहा था। दूसरा, वो अंग्रेज़ों की राजनीति से स्पष्ट नहीं थे कि अंग्रेज़ों की मंशा क्या है, वो चाहते क्या हैं। इसका अभाव होने के कारण एक सही सटीक योजना या रणनीति ना बन पाई थी, जिसके कारण ये विद्रोह असफल हुआ था। थर्ड कारण अगर आप मन बड़ा कारण देखेंगे तो निश्चित समय की प्रतीक्षा ना करना। दिन निर्धारित किया गया था कि 31 मई 1857 को संपूर्ण भारत में विद्रोह का बिगुल बजाया जाएगा, लेकिन क्या होता है कि सिपाही बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाते हैं और 10 मई 1857 को ही विद्रोह शुरू कर देते हैं। बल्कि ये निर्धारित किया गया था 31 मई सब जगह पे उसी के हिसाब से योजना बनाई गई थी, लेकिन समय पूर्व स्टार्ट हो जाने की वजह से हर जगह पे अलग-अलग समय पे विद्रोह हुआ, जिसके कारण अंग्रेजों को समय मिल गया कि वो विद्रोह को दबा सकें। और सब कुछ जगह पे तो लोग समझ ही नहीं पाए कि किस तरीके से अभी कहीं पे स्टार्ट हो गया, कहीं पे नहीं स्टार्ट हुआ, कहाँ पे प्रारंभ करना चाहिए, कहाँ पे रोक देना चाहिए, जिसकी वजह से पूरी असमंजस की स्थिति हो गई और विद्रोह असफल हुआ। इसके अलावा सीमित साधन, ये बहुत बड़ा रोल प्ले करता है सीमित साधन होना। हमारे पास उतने संसाधन नहीं थे, जहां अंग्रेज़ों के पास एक संगठित सेना थी, मतलब उनके पास नब्बे हज़ार की सेना थी। इसके अलावा उस वक्त अगर आप देखेंगे तो उस वक्त के जो भारत के गवर्नर थे वो लॉर्ड कैनिंग थे। लॉर्ड कैनिंग ने बाहर से और ज़्यादा ब्रिटिशर्स सेना मंगवाई थी इस विद्रोह के समय पे, तो बाहर से भी उन्होंने सेना मंगा ली। उनकी सेना पूरी संगठित और हथियारों के साथ थी, उनके पास तोपें थी, बंदूक थी, सब कुछ था। और भारत के राजा रजवाड़े या भारत की सेना के पास क्या था, तलवारें और भाले। एक तरफ आप देखेंगे कि कोई साइकिल से चल रहा है और एक तरफ कोई कार से चल रहा है। कभी इसकी रेस संभव है? साइकिल और कार की, साइकिल और एक कार की रेस कभी भी संभव है? लेकिन ये वही था, एक तरफ तलवार है और एक तरफ तोप है। तलवार और तोप का क्या कंपटीशन, जब बराबर ही नहीं है तो लड़ाई कैसे बराबर होगी। इसी की वजह से सीमित संसाधन होने के कारण लड़ाई संभव ही नहीं थी। इसके बाद सैनिक संख्या में अंतर, कि जहां हमारे पास वो कुछ तो सिपाही थे और कुछ आम नागरिक थे, मतलब संगठित उन्हें सेना नहीं थी, उनको ट्रेनिंग नहीं मिली थी, बस वो उतर गए थे युद्ध में। और उनके पास जो लड़ाई के लिए थे वो पूरी सेना थी। बाहर से उन्होंने नील की रेजिडेंट्री को, इसके अलावा कैनिंग ने बहुत सारे अधिकारी और सेना को बाहर से बुलाया था, जिसका मोर्चा अलग-अलग जगह पे अलग-अलग सेनापति संभाल रहे थे। लेकिन भारत की सेना में इसका अभाव था, यहाँ पे पूरी रणनीति नहीं तैयार थी और ना ही पूरी सेना अच्छे से तैयार थी। संपूर्ण देश में प्रशासित ना होना, आप देखेंगे तो भारत का जो उत्तरी पार्ट था यानी कि मेरठ, लखनऊ, ये जो इलाका था पूरा, यहीं पर ये पूरा संचालित हुआ था। मतलब दक्षिण भाग में, और अगर आप पाकिस्तान अफगानिस्तान वाला पार्ट देखेंगे ये भी भारत में आता था। यहाँ पर कश्मीर पे, इन जगहों पर युद्ध हुआ ही नहीं, विद्रोह हुआ नहीं, बल्कि यहाँ के नवाबों ने और राजाओं ने किसका साथ दिया था? अंग्रेजों का, जिसमें बहुत ज़्यादा आता है कि जो सिंधिया थे, सिंधिया, इसके अलावा पटियाला के राजा, इसके अलावा पाकिस्तान, इन लोगों ने अंग्रेजों का सहयोग किया था, उनको आर्थिक मदद भी दी थी। तो ये संपूर्ण भारत में अगर प्रसारित होता तो कुछ और ही रुख होता। देसी राजाओं का सहयोग न करना, बहुत सारे वही पटियाला के, सिंधिया, इन सब ने सहयोग ही नहीं किया था। और ये विद्रोह जो हुआ था इसमें बहुत ही अमानवीय तरीकों से दमन किया गया, मतलब भारतीय विद्रोहियों के साथ बहुत सारा अत्याचार किया गया। क्या किया कि जनसंहार, मतलब जो लोग सामने आए सीधा मार दिया गया, फांसी पे चढ़ा दिया गया, तोप के मुंह खोल दिए गए, आग लगा दी गई, उनके बच्चों को, पुत्रों को मार दिया गया। इस तरीके से दमन करने का मतलब बहुत ही ज़्यादा अमानवीय तरीके से युद्ध, इस पूरा जो विद्रोह था उसका दमन किया गया, क्योंकि ब्रिटिश सत्ता थी वो एक समय के लिए हिल गई थी कि भारत में, कि उनने सोचा नहीं था कि केवल एक सिपाही विद्रोह इतना बड़ा विद्रोह बन जाएगा और वो पूरी अंग्रेजी सत्ता को हिला के रख देगा। इसके बाद अगर आप देखेंगे कि विद्रोह के परिणाम क्या हुए, चूंकि एक तरफ अंग्रेज अंदर से डर गए थे, भले उन्होंने विद्रोह को दबा लिया था, लेकिन वो बहुत ज़्यादा डर गए थे और उन्होंने सोचा अगर फिर से कोई इस तरीके का एकजुट प्रयास हुआ तो उन्हें शायद भारत छोड़ना पड़ जाए। तो इसके बाद बहुत बड़े निश्चय किए गए। सबसे पहले क्या किया, भारत का शासन 1858 अधिनियम के द्वारा East India company से ब्रिटिश क्राउन के पास चला गया। आपने अट्ठारह 1858 का अधिनियम पढ़ा होगा, अगर आपने नहीं पढ़ा तो भारत का संवैधानिक विकास, इस पर मैंने वीडियो बनाया है और बहुत अच्छे से सारे ही चार्टर और अधिनियम समझाए हैं, आप उसे देख सकते हैं। तो भारत शासन अधिनियम लाया जाता है और इसमें क्या था कि पहले East India company भारत में शासन करती थी ब्रिटिश संसद की ओर से, लेकिन अब क्या करते हैं, East India company का शासन जो है वो समाप्त कर दिया जाता है और कहते हैं कि जो क्राउन है यानी ब्रिटिश की जो रानी है वो ही भारत में सीधा शासन करेंगी, उनकी ओर से भारत में वायसराय होंगे और जो वायसराय और जो भारत में होंगे वो उनकी तरफ से यहाँ पे काम करेंगे। और ब्रिटेन में एक भारत सचिव का पद बनाया गया, वो भारत सचिव जो होंगे वो भारत के लिए पूरा योजना बनाएंगे, वो काम करेंगे। इस तरीके का एक अधिनियम लाया गया। इसके अलावा सिपाहियों की संख्या में बदलाव किए गए, क्योंकि ये सिपाही विद्रोह था और सिपाही भड़क गए थे और क्योंकि उनकी रेजिडेंटी में भारतीय सैनिकों की संख्या अधिक होती थी, इसलिए उन्होंने ये फैसला लिया कि अब यूरोपीय सैनिक ज़्यादा होंगे और भारतीय सैनिक कम होंगे। तो जिस तरीके से बंगाल में आप देख सकते हैं टू इज टू वन का फॉर्मूला अपनाया गया कि अगर दो भारतीय सिपाही होंगे तो एक उस पर यूरोपीय सिपाही होगा, जबकि पहले होता था कि चार भारतीय सिपाही पर एक यूरोपीय सिपाही होता था। तो इस तरीके की रणनीति अपनाई। इसके साथ ही क्या किया, फूट डालो शासन करो की नीति का सामान्य जनता पर उपयोग किया जाएगा। पहले क्या करते थे कि फूट डालो और शासन करो, ये वो यूज़ करते थे राजा रजवाड़ों के लिए कि एक नवाब को, राजाओं को लड़ा दिया आपस में और उसका फ़ायदा उठाते थे। लेकिन अब अंग्रेजों ने खेल खेला सांप्रदायिकता का, यानी हिंदू मुस्लिम को अगर जनता में ही लड़ा दिया जाएगा तो वो कभी एकजुट नहीं होंगे। जहाँ 1857 के विद्रोह में हिंदू मुस्लिम सबने साथ आकर लड़ाई लड़ी थी, तो यहाँ पे वो क्या करते हैं कि अगर हम जनता को ही तोड़ देंगे तो वो कभी एकजुट नहीं होंगे, और एकजुट नहीं होंगे तो वो हमेशा अपने ही लिए ही लड़ते रहेंगे, कभी एकजुट होकर हमारे खिलाफ नहीं लड़ेंगे। अब उनने जनता में भी इसका प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया। इसके अलावा ब्रिटिश शासन ने ये फैसला किया कि हम भारत में धर्म के खिलाफ नहीं बोलेंगे, मतलब जो भारतीय लोगों के रीति रिवाज प्रचलन है उसका सम्मान करेंगे और वो जैसे करते हैं वैसे चलने देंगे, क्योंकि जैसे ही हम उनके रीति रिवाज, उन्होंने हिंदू मुस्लिम के धर्म को आघात पहुंचाया था चर्बी वाली वो बंदूकें लाकर, तो उन्होंने कहा कि अब हम इस तरीके का कुछ नहीं करेंगे, किसी के धर्म में इंटरफेयर नहीं करेंगे। तो इस तरीके के कई बदलाव आए, अंग्रेज वो डर भी गए थे और ये चाहते थे कि अब दोबारा संगठित ना हो। 1857 के विद्रोह के प्रमुख विचार। अब इसमें अलग-अलग इतिहासकारों का अलग-अलग मत और विचार है। प्रतियोगी परीक्षा में स्टेटमेंट दे दी जाती है और पूछी जाती है किस इतिहासकार ने या किसने ये कहा था। तो सबसे पहले अगर देखते हैं सर जॉन लॉरिस, 1857 की घटना सिर्फ गाय की चर्बी से उत्पन्न सैनिक उत्पाद थी। सर जॉन लॉरिस ने कहा था कि ये मात्र एक ऐसी घटना थी जो गाय की चर्बी से उत्पन्न हुई थी और सैनिक यानी सिपाहियों में ही फैली थी और ये कुछ भी नहीं था, ये कहा था सर जॉन लॉरिस ने। इसके बाद 1857 के विद्रोह में राष्ट्रीयता की भावना का अभाव था और वे सैनिक विद्रोह से बढ़कर कुछ नहीं था। आरसी माजुमदार, आरसी माजुमदार काफ़ी अच्छे लेखक रहे हैं, इन्होंने कहा है कि ये मात्र एक सैनिक विद्रोह था और कुछ नहीं था। जबकि जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि 1857 का विद्रोह सिपाही विद्रोह नहीं अपितु स्वतंत्रता प्राप्ति के निमित्त भारतीय जनता का संगठित संग्राम था, मतलब भारतीयों का एकजुट होकर लड़ा गया संग्राम था, ये कहते हैं जवाहरलाल नेहरू। तो इसमें अगर आप देखें कि यूरोपीय अगर इतिहासकार हैं तो वो लोग इसको सिर्फ सैनिक विद्रोह मानते हैं, जबकि भारतीय इतिहासकारों कुछ इसे स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई मानते हैं। सब अलग अलग चीज़ें मानते हैं। इसके अलावा एक बहुत प्रसिद्ध है V D Savarkar. V D Savarkar ji कहते हैं, इन्होंने तो ये कह दिया कि स्वतंत्रता संग्राम के लिए प्रथम लड़ाई थी, वो कौन थी? 1857 का विद्रोह। और इनकी पुस्तक भी है स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम किसकी पुस्तक है? वी डी सावरकर। किसने कहा कि ये स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम था? वी डी सावरकर ने। तो इस तरीके से अंग्रेजों ने ये दमन तो कर लिया, 1857 के विद्रोह को 59 तक दबा दिया जाता है, लेकिन यहाँ से क्या होता है, यहाँ से बीज डलता है राष्ट्रीयता की भावना का। पहली बार पहली बार भारतीयों में राष्ट्रीयता और राष्ट्रवाद की भावना का जन्म होता है। उन्हें एकता की भावना समझ आती है कि अगर हम एकजुट होते हैं तो हम एकजुट होकर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ सकते हैं। अभी तक सबने मान लिया था कि ये हमारा जन्म सिद्ध है कि हम सेवक बन के रहेंगे, लेकिन अब उन्होंने माना था कि हम इनसे लड़ सकते हैं। पहली बार राष्ट्रीयता और एकजुट की भावना समझ आई थी और यहीं से नींव पड़ती है देश को आज़ाद करने की और आगे लड़ने की, जबकि अंग्रेज़ों को लगा कि हम इसका दमन कर देंगे और अब ये लोग यहीं पर शांत हो जाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.